अब सियास्त से जुड़ी एक और बड़ी ख़बर में आपको बता दू। महराष्ट से ख़बर आ रही है। महराष्ट में विधान सभाचुनाओं के लिए राज ठाकरे ने कमर कसली है। राज ठाकरे लगातार पार्टी कारेकरताओं और नेताओं के साथ बैठके कर रहे है आज उन्होंने एक एहम बैठा गुलाई जिसमें राज ठाकरे अपनी रणनीती तै करेंगे। पिछले कई दिनों से राज ठाकरे ने अपनी पार्टी के कारेकरताओं को महराष्ट के कोने कोने में जाने के लिए कहा था। उसका जायजा लिया गया पिछले दो दिनों से राज ठाकरे इस पर मंतर कर रहे हैं कि आप राज ठाकरे ने दो सो से ज़्यादा सीटों पर का फीडबैक ले लिया है। से राज ठाकरे जायजा ले रहे हैं उस प्रकार से तो ये बात साब दीक रही है कि राज ठाकरे अपने दम पर मंत से स्वबल पर लड़ाई लड़नी चाहती है। उस इसाब से उन्हें अभी तक 288 सीटों का जायजा पुरी तरह से लिया है। क्या आप स्वबल पर लड़ना चाहते हैं। ठीक है ऐसा है फिलाल तो हम जो हमारी बैठक होई थी कल पर सो राज साब ने पूरे 288 सीटों का जायजा उसमें लिया कि उन सीटों पर क्या पोजिशन है पाल्टी के पिछले बार कितने वोट थे और कौन समोवे उमेदवार हो सकते हैं वहाँ पे इस प्रकार का पूरी ज अब अभी तक तो कोई प्रस्ताव है नहीं हमारे पास नहीं उसके कोई बात चीट चल रही है तो अभी तो हम लोग जो राज साब ने आदिश दिया है उस प्रकार से 288 सीट के उपर हमारे सभी पदारिकारी तैयारी कर रहे हैं तो क्या इसका कोई नुकसान भी आने वाले जिनों में विधान सभाच नौ में एंडिया कुट को हो सकता है